तेलुगु बोलने वाले भी थे, मराठी बोलने वाले भी थे, कन्नड़ा बोलने वाले भी थे, सब थे। उस समय ऐसी नहीं थी, ब्रिटिश ज़माने में सब अलग अलग एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट्स था। बॉम्बे प्रेसिडेंसी, बॉम्बे में तेलुगु बोलने वाले भी थे, मराठी बोलने वाले भी थे, कन्नड़ा बोलने वाले भी थे, सब थे। इसी तरह बंगाल प्रेसिडेंसी या मद्रास प्रेसिडेंसी। तो हमने कहा नहीं, ये तमाम राज्यों का पुनर्गठन होना चाहिए। एक भाषा बोलने वाले जो बहुमत के हैं उनका एक राज्य होना चाहिए। ये कांग्रेस पार्टी ने आज़ादी के पहले ये कमिट किया था हम करेंगे, लेकिन आज़ादी के बाद वो पीछे हट गए। हमारे देश के बड़े पूंजीपति नहीं चाहते थे कि भाषा आधारित प्रदेश बने। उन्होंने कहा इससे देश का विघटन होगा, लिंग्विस्टिक बॉल्कनाइजेशन, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे हमारे देश। विरोध किया तो सरकार, कांग्रेस सरकार पीछे हट गए। फिर जन आंदोलन शुरू हुआ। कम्युनिस्ट पार्टी ने कहा आंध्र में तेलुगु बोलने वाले सब लोगों का एक अलग प्रदेश होना चाहिए, विशाल आंध्रा। महाराष्ट्र के मराठी बोलने वालों का सब एक प्रदेश होना चाहिए, संयुक्त महाराष्ट्र। केरल का होना चाहिए ऐक्य केरला। ये नारे और उसके बारे में किताबें लिखी गई, छोटी छोटी किताबें। कम्युनिस्ट पार्टी के नेता आज भी तमिल केरल में याद करते हैं, ईएमएस ने एक किताब लिखी थी ऐक्य केरला के बारे में, उसका आधार क्या है, क्यों होना चाहिए एक भाषा बोलने वालों के, इसी से जनतंत्र होगा, कायम होगा। पी सुंदरिया ने लिखा विशाल आंध्रा। संयुक्त महाराष्ट्र में कम्युनिस्ट पार्टी के नेतृत्व, ऐसे डांगे वगैरह के नेतृत्व को मान्यता दी गई थी कि यही लोग महाराष्ट्र के लिए लड़ रहे हैं। और इतना बड़ा जन आंदोलन खड़ा हुआ कि अंत में अलग-अलग राज्यों का पुनर्गठन करना पड़ा। स्टेट्स रिऑर्गेनाइजेशन कमेटी बन के ये बना। अंत में यहाँ पंजाब और हरियाणा, ये पंजाबी सूबा और हरियाणा बनाने का तक चला ये प्रोसेस। तो ये हमारे देश के जनतांत्रिक जो आधार है, फाउंडेशन, कि लोगों को अपना एक राज्य हो जिसका, जिसमें सरकार और प्रशासन और शिक्षा अपनी भाषा में किया जा सकता है, ये फाउंडेशन है डेमोक्रेसी के। तो इसीलिए ये लड़ाई कम्युनिस्ट पार्टी ने चलाई थी 50 के और 60 के दशक में। तो इस तरह अलग-अलग सवालों पर कि हमारे देश में जनतंत्र को कैसे मजबूत किया जाए, आज हम अपने संविधान की रक्षा की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये संविधान पर इतना बड़ा हमला है भाजपा और आरएसएस की ओर से। लेकिन संविधान में कुछ कमियां भी है, त्रुटियां भी है। कुल मिला के देखा जाए, हमारे संविधान, हमारे जनतंत्र और सेकुलरिज्म और हमारे स्वतंत्र ढांचा जो है, संप्रभुता है, उसको, उसके डिफेंस में है ये कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन उसमें कुछ कमियां भी है। उस समय हमने कहा था, जैसे आर्टिकल 356 है, 356 है संविधान में, जिसको इस्तेमाल करते हैं हमेशा केंद्र सरकार राज्य सरकारों के खिलाफ। जहां भी राज्य सरकार विरोधी पक्ष की पार्टी के हाथ में आ जाती है तो उसके खिलाफ काम करते इस्तेमाल होता है। जैसे केरल में कम्युनिस्ट सरकार पहले बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन में, 57 में बहुमत प्राप्त किया था कम्युनिस्ट पार्टी, एकमात्र पार्टी के रूप में सरकार बनी थी। ई एम एस नंबूदरीपाद मुख्यमंत्री बने। हमने भूमि सुधार लागू किया तो एकदम विरोध शुरू हो गया। तब नेहरू सरकार ने उस सरकार को डिसमिस कर दिया, तीन सौ छप्पन इस्तेमाल करते हुए। बहुमत था असेंबली में, फिर भी डिसमिस कर दिया। उसके बाद 100 से ज़्यादा, मेरे ख्याल में अभी 125 तक हो गया होगा, सवा सौ बार इस्तेमाल हुआ है तीन सौ छप्पन राज्य सरकारों को बर्खास्त करने के लिए। हमने कहा ये तो गैर जनवादी एक धारा है, इसको हटाओ। इसी तरह गवर्नर को इस्तेमाल करने का तरीका, ये सब इस तरह की कुछ बातें हैं। तो हमारे जनतंत्र को और मजबूत करने के लिए, सुदृढ़ करने के लिए, और संविधान में ऐसे धाराएं हैं जो इसके विपरीत है, उसको ख़त्म करने के लिए या उसको बदलने के लिए या संशोधित करने के लिए वो संघर्ष, सेंटर स्टेट रिलेशन और हमारा एक संघवादी ढांचा हो, फेडरल सिस्टम हो, वो संघर्ष को हमने चलाया है। और उसके साथ साथ हमारे देश में जनतांत्रिक और सेक्युलर जो मूल्य है संविधान में, उसके डिफेंस में और उसको मजबूत करने के लिए हमने संघर्ष किया। तो ये जो आज़ादी की लड़ाई का पूरा इतिहास है, उसमें Congress party, communist party, socialist party और जितने भी इस तरह के ताकतें थे, वो राष्ट्रीय आंदोलन में जो एक व्यापक मंच था राष्ट्रीय आंदोलन, उसमें सब में मिलकर काम किया। उसमें अलग-अलग धाराएं थे, अलग-अलग विचारधाराएं थे, अलग-अलग सोच भी थे और मतभेद भी होता था।
उन्नीस सौ असहयोग आंदोलन 1921-22 के ये सब काम के दूर रहते हैं, अलग रहते हैं। तो आरएसएस क्यों नहीं राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लिया? आरएसएस क्यों कहते थे कि ये जो गांधी जी और कांग्रेसी है, कांग्रेस के नेतृत्व वाले आंदोलन है, ये हमारे समाज और हिंदुओं के हित में नहीं है? क्यों कहते थे? क्योंकि आरएसएस के विचारधारा क्या है? आरएसएस ने कहा कि हमारा काम, हमारा पूरा लक्ष्य जो है हिंदू समाज की रक्षा के लिए है, हिंदू धर्म को की रक्षा के लिए है। तो हमारे लिए हजार साल पहले जो हिंदू राष्ट्र होता था, वो हिंदू राष्ट्र को खत्म किया जब मुस्लिम इन्वेडर्स आए। तो हमारी गुलामी जो थी वो तो तब से है, और हमें भी हिंदू समाज को मुक्त करना है तो हमारे लिए खतरा अभी ब्रिटिश नहीं है। ब्रिटिश आए या गए, उसके जाए, उसके बाद कौन आने वाला है? अगर मुस्लिम <laughs> आएगा तो उसका मतलब हमारी गुलामी बरकरार रहेगा। तो हमारी लड़ाई मुस्लिम के खिलाफ है। और जैसे जैसे राष्ट्रीय आंदोलन बढ़ते गया तो उन्होंने कहा खतरा बढ़ रहा है, ये हमें सुनिश्चित करना है कि मुस्लिम कहीं भी नहीं रहे। और उनके विचारधारा में ये बात सावरकर से लेके गोलवालकर ने बताया था कि हम नहीं मानते हैं कि जो इस्लाम पर विश्वास करते हैं वो हमारे देश के हिंदू समाज के बाहर है, और उनको हिंदू समाज के बाहर का मतलब हिंदू नहीं है तो आप नागरिक नहीं हो सकते हैं, सिटीजनशिप नहीं है आपका। In the new India, you free India, you cannot be a citizen. बौद्ध, ईसाई, बौद्ध, सिख और जैन को हम मानते हैं क्योंकि ये हमारे देश के अंदर से ये धर्म पैदा हुए हैं, पुण्यभूमि, ये पुण्यभूमि में है, लेकिन इस्लाम और ईसाई ये नहीं है इस कैटेगरी में। तो उनके लिए ये था कि ये राष्ट्रीय आंदोलन, जिस आंदोलन में हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, सब मिलके लड़ रहे हैं, ये हमारा आंदोलन नहीं। हमारा आंदोलन है हिंदुओं को अलग करके उनके इंटरेस्ट को डिफेंड करना। ये कॉमन आंदोलन हमारे लिए हमारे इंटरेस्ट के खिलाफ है। तो ये सोच समझ के उन्होंने तय किया। हेडगेवार जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में जब वो छात्र थे, मेडिकल स्टूडेंट थे कलकत्ता में, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में शामिल हुए थे। उसके बाद ये हिंदू महासभा और हिंदू विचार के प्रभाव में उन्होंने फिर कहा कि हाँ भाई, हमारा लक्ष्य सिर्फ हिंदू समाज की रक्षा और हिंदू समाज के एडवांस के लिए है, बाकी सबको हम नहीं मानते हैं। तो ये राष्ट्रीय आंदोलन है, ये एंटी हिंदू है, क्योंकि ये हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बात करते हैं और मुस्लिम ऑपरेसर है हमारे लिए। ऑपरेसर के साथ कैसे हो सकता है यूनिटी? तो तब से लेके आरएसएस ने राष्ट्रीय आंदोलन के खिलाफ या उसके विपरीत काम करना शुरू कर दिया था। तो ये हमारे देश में टू नेशन थियोरी जो कहते हैं हमेशा जिन्ना के ऊपर छोड़ जिम्मेदारी थोपते हैं, जिन्ना इसके बारे में बहुत बाद में आया और जब उन्होंने देखा कि कोई और पॉसिबिलिटी नहीं है, उसका इतिहास अलग है, वो तो कोई, वो तो हिंदू ही मुस्लिम कुछ ऐसे सोचते भी नहीं थे, वो मुस्लिम ही नहीं थे इन प्रैक्टिस, सब जानते हैं।